नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 62 और आज के इस लेक्चर का हमारा टॉपिक क्या रहने वाला है? हमारा टॉपिक है मैग्नेटोस्टेट। यानी आज से हम क्या करने वाले हैं, एक नया अध्याय या बोल सकते हैं एक नई कहानी पढ़ने वाले हैं। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, अभी तक हमने जितने 61 लेक्चर बना रखे हैं वो सारे के सारे लेक्चर किससे रिलेटेड थे? इलेक्ट्रोस्टैटिक से रिलेटेड थे। ठीक है, हमने इलेक्ट्रो-, इलेक्ट्रोस्टैटिक में जितनी भी चीजें होती हैं उनको क्या किया, बहुत बारीकी से क्या किया, सीखा। अब किसकी बारी है? मैग्नेटोस्टैटिक की बारी है। ठीक है, तो आप सब लोग तैयार हैं? I hope आप पूरे जोश के साथ इस क्लास में आए होंगे और पूरे जोश के साथ हम क्या करेंगे, जैसे हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ा हुआ है उसी तरीके से हम क्या पढ़ेंगे, मैग्नेटोस्टैटिक भी पढ़ेंगे। और पहला क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है कि what is magnetostatic, कि भैया मैग्नेटोस्टैटिक होता क्या है। जैसे हम बात करें किसकी, इलेक्ट्रोस्टैटिक की बात करें तो हमने वहां पर पढ़ा था कि study of a static source charge is known as electrostatic. ऐसा पढ़ा था, नहीं पढ़ा था? आंसर है हाँ जी, पढ़ा था। Now question यह है कि what is magnetostatic. तो मैग्नेटोस्टैटिक को हम एक लाइन में डिफाइन करेंगे कुछ इस तरीके से कि magnetostatic is a study of static current, या बोल सकते हैं स्टडी करंट। किसकी स्टडी होती है ये? स्टडी करंट की जो स्टडी होती है उसी को हम क्या बोल देते हैं, मैग्नेटोस्टैटिक बोल देते हैं। ना यहां पर क्वेश्चन आता है कि what is steady current. जैसे नाम से पता चल रहा है, steady current means a current which is not changing with time. जो टाइम के साथ चेंज नहीं हो रही है उस टाइप के करंट को हम क्या बोल देते हैं, स्टडी करंट बोल देते हैं। तो सबसे पहले खुश मन से या फिर एक नए जोश के साथ हिंट डालो क्या, मैग्नेटोस्टैटिक, और उसके नीचे लिखो क्या, what is magnetostatic. तो हेडिंग क्या डालो सबसे पहले, मैग्नेटोस्टैटिक। क्या हो जाएगा, मैग्नेटोस्टैटिक। क्या होता है magnetostatic? Study of, study of steady current. किसकी स्टडी? स्टडी करंट। ठीक है, स्टडी करंट की जो स्टडी होती है उसी को हम क्या बोल देते हैं, मैग्नेटोस्टैटिक बोल देते हैं। Now what do you mean by steady current? अगर मैं स्टडी करंट की बात करूं तो स्टडी करंट की अगर मैं बात करूं then this steady current is something which is not changing with time, यानी जो करंट है वो टाइम का फंक्शन नहीं है। अगर मैं करंट को आई से रिप्रेजेंट करूं then this I is not a function of time, then this type of current is known as steady current. Okay, और स्टडी करंट के बारे में बहुत सारी चीजें हम सीखेंगे, लेकिन आपको उसके लिए थोड़ा बहुत क्या करना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा। तो इसके बारे में जो स्टडी करंट है या फिर करंट के बारे में हम बहुत सारी चीजें सीखेंगे, लेकिन दो या तीन लेक्चर के बाद। तो इसके नीचे हम ब्रैकेट लगा दो और ब्रैकेट के नीचे लिख दो ज़्यादा, इसमें ज़्यादा कब पढ़ेंगे हम, दो या तीन लेक्चर के बाद, दो या तीन लेक्चर के बाद। आज थोड़ा बहुत जो मैग्नेटोस्टेट या फिर बोल सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड के बारे में डिस्कस करेंगे हम यहाँ पर। ये चीज का ओरिजिन कैसे हुआ थोड़ा बहुत इसके बारे में क्या कर लेते हैं, डिस्कशन कर लेते हैं, या बोल सकते हैं इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं। हिंट डालो इस तरीके से, क्या इंट्रोडक्शन, क्या हिंट डालो, इंट्रो या फिर इंट्रोडक्शन, ठीक है। नाउ थोड़ा बहुत कहानी है, बहुत बेहतरीन कहानी है, बहुत अच्छी कहानी है, और एक एक्सपेरिमेंट की हेल्प से हम देखेंगे कि किस तरीके से मैग्नेटिक फोर्स और मैग्नेटिक फील्ड का क्या हुआ, उदय हुआ। तो देखो, जैसे कि अभी तक हमने क्या डिस्कस किया था, इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे, और इलेक्ट्रोस्टैटिक में हमारे पास क्या थे, सोर्स चार्ज थे। कुछ इस तरीके से ऐसे सोर्स चार्ज रखे हुए थे। Let us say this charge is Q one, Q two, Q three, कुछ भी बोल दो इनको, this is Q one, Q two, Q three and this is Q four and this one is Q five. और यहीं कहीं पर यहाँ पर मेरे पास क्या रखा था, एक टेस्ट चार्ज रखा था क्यू। ये क्या है मेरे पास, टेस्ट चार्ज है। This one is my test charge, इसे हमने क्या बोला था, टेस्ट चार्ज बोला था। और ये क्या है मेरे पास, this thing is, this is the collection of point charge, हम बोलते हैं सोर्स चार्ज, इसे हमने क्या बोला था, सोर्स चार्ज बोला था, ठीक है। और जब हमने क्या किया था, इस सोर्स चार्ज की वजह से इस टेस्ट चार्ज में कितना फोर्स लग रहा है ये कैलकुलेट किया था। और कैसे कैलकुलेट किया था, हमने क्या किया था, सबसे पहले इंडिविजुअल चार्ज के कारण इस क्यू पर कितना फोर्स लग रहा है वो निकाला था, फिर सबको क्या कर दिया था, ऐड कर दिया था, और जो एडिशन के बाद जो फोर्स निकल के आया था वही क्या था, इस क्यू चार्ज पर लगने वाला नेट फोर्स था, जिसे हमने क्या बोला था, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन बोला था। बोला था या नहीं बोला था? अगर मैं अज्यूम करूं कि जो क्यू वन चार्ज है वो कितना फोर्स लगा रहा है, एफ वन फोर्स लगा रहा है, Q two charge F two force लगा रहा है, Q three charge F three force लगा रहा है, and Q four charge F four force लगा रहा है, तो इसका मतलब इस पर लगने वाला जो नेट फोर्स होगा F equal to from the, by the principle of superposition, this be equal to, this will be equal to F one plus F two plus F three plus F four, कुछ ऐसा हो जाएगा। और यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज ये है, ये फोर्स कब लग रहा है, ये फोर्स कब लग रहा है, आंसर ये है, ये फोर्स इस क्यू चार्ज पर या बोलते हैं इस टेस्ट चार्ज में तब लग रहा है क्योंकि ये टेस्ट चार्ज इस सोर्स चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा हुआ है। यानी यहां पर हमने एक फील्ड इंट्रोड्यूस किया था या फिर एक फील्ड के बारे में पढ़ा था जिस फील्ड का नाम क्या था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड था। यानी इस रीजन में क्या होगा, इस सोर्स चार्ज की वजह से कुछ ना कुछ क्या होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड होगा। क्या होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड होगा। क्लियर है नहीं ये बात? ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। और एक और इंपॉर्टेंट चीज थी कि जो सोर्स चार्ज था वो कैसा था मेरा, स्टैटिक था। कैसा था, स्टैटिक था, या बोल सकते हैं एट रेस्ट था। और अगर मैं किसकी बात करूं, टेस्ट चार्ज की बात करूं, तो मेरा टेस्ट चार्ज रेस्ट में भी हो सकता है और मूविंग भी हो सकता है। मे बी एट रेस्ट, ये हमने पढ़ रखा है समा, may be एट रेस्ट और मूविंग। ये मूव भी कर सकता है और ये रेस्ट में भी हो सकता है, इस पर कोई कंडीशन नहीं है। लेकिन source charge, because electrostatic is study of source charge, लेकिन सोर्स चार्ज क्या होगा हमारा, हमेशा रेस्ट में होगा। अब हमने कहा बहुत हो गया, स्टैटिक चार्ज की बात हमने बहुत कर ली, चार्ज इन रेस्ट की बात हमने बहुत कर ली। अब हम क्या पढ़ना चाह रहे हैं, चार्ज इन मोशन का इफेक्ट कैसा होगा। या बोल सकते हैं अगर कोई दो चार्ज है मेरे पास, दोनों चार्ज क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, तब उनके बीच लगने वाला फोर्स कैसा होगा, ये अब हम क्या करना चाह रहे हैं, जानना चाह रहे हैं। Now we want to know what will be the force between moving charge. अब हम क्या जानना चाह रहे हैं, now we want to know, अभी we are curious about to know कि what will be the force between moving charge. ये तो क्या थे, स्टैटिक चार्ज थे, स्टैटिक चार्ज के भी फोर्स इस तरीके से हमने कैलकुलेट किया था। Now we want to know, now we want to know, we want to know force between, force between static charge, between static charge, sorry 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 charge, moving charge, force between moving charge, ठीक है। नाउ अब उसके लिए मुझे क्या चाहिए, उसके लिए मुझे क्या चाहिए, मूविंग चार्ज चाहिए। तो मुझे पहले तो कुछ ऐसे एग्जाम्पल दो जहां पर आपको मूविंग चार्ज देखने को मिलते हैं। क्या कोई आप ऐसा एग्जाम्पल दे सकते हैं, नहीं दे सकते, पहले मुझे ये बताओ, ठीक है। कोई मुझे ऐसा एग्जाम्पल देना है जहां पर चार्ज क्या कर रहा होगा, मूव कर रहा होगा, तभी तो हम वहां पर फोर्स देख पाएंगे ना। तो मुझे क्या चाहिए, पहले सबसे पहले तो मूविंग चार्ज चाहिए। तो मूविंग चार्ज का एक बहुत बेहतरीन और बहुत खूबसूरत एग्जाम्पल क्या होता है, हमारा एटम। हम सब जानते हैं एटम में क्या होता है, एक न्यूक्लियस होता है जो कि एटम के सेंटर पर होता है, और उसके चारों ओर कौन भाई साहब रिवॉल्व करते हैं, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, या फिर कौन बहन जी रिवॉल्व करती हैं, इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, उसके चारों ओर रिवॉल्व करते हैं। And electron is a charge particle. कैसा पार्टिकल होता है इलेक्ट्रॉन, चार्ज पार्टिकल होता है। यानी जो एटम है और एटम के चारों ओर रिवॉल्व करने वाला इलेक्ट्रॉन है, ये क्या है, एक टाइप का मूविंग चार्ज का एग्जाम्पल है, है या नहीं है। देखो कि अगर मैं ये बोलूं कि ये मेरे पास क्या है, एटम है, और इसके सेंटर में क्या है, इस तरीके से पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस है, और इसके चारों क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन कुछ स्पेशली डिफाइंड ऑर्बिट में क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं। करते हैं नहीं करते हैं, हाँ जी करते हैं। बोहर्स लॉ सबको याद है आपको, आर बनाने पड़ेंगे यहाँ पर मेरे को, चलो बना देते हैं। ओके, नाउ अब देखो, क्या अगर मैं आपसे बोलूं कि आप एक एटम लाओ और इन एटम के बीच, सॉरी इस एटम में जो चार्ज मूव कर रहे हैं उनके बीच लगने वाला फोर्स कैलकुलेट करो, ये जितना मुंह से कहना आसान लग रहा है, क्या ये उतना लैब में करना है, मतलब उतना आसान है लेबोरेटरी में करना नहीं है ना आसान, क्योंकि आप एक एटम को उठाकर ले जा सकते हो क्या इधर उधर, नहीं ले सकते हो। यानी यहां पर तो चार्ज है मेरे पास, यानी मूविंग चार्ज है, लेकिन ये हमको मुंह नहीं लगा रहे हैं, यानी हमारे कोई काम के नहीं है। अगर मैं यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से उसको देखना चाहता हूँ, रियलिटी में किसी एक मूविंग चार्ज के कारण लगने वाला फोर्स देखना चाहता हूँ, तो ये क्या है, एक बड़ा महंगा एग्जाम्पल है, बोल सकते हैं एक बहुत बहुत बड़ी लैब चाहिए कि इस टाइप के मूविंग इलेक्ट्रॉन के कारण किसी दूसरे मूविंग इलेक्ट्रॉन में लगने वाले फोर्स को देखने के लिए। तो मुझे क्या चाहिए, एक सस्ता एग्जांपल चाहिए जिसको मैं अपने लेबोरेटरी में कर सकूं, ठीक है। और वो सस्ता एग्जांपल हमारे पास क्या है, एक करंट कैरिंग वायर, ठीक है। तो एक यहां पर दूसरा एग्जांपल क्या आता है हमारे पास, करंट कैरिंग वायर। एक वायर ऐसे अज्यूम कर लिया और अज्यूम करो इसमें क्या करंट फ्लो कर रही है, आई करंट फ्लो कर रही है। और हम सब जानते हैं करंट क्या होता है एक्चुअल में, rate of flow of charge तो होता है, यानी यहां पर करंट फ्लो कर रहा है, इसका मतलब इसमें क्या फ्लो कर रहा है, चार्ज फ्लो कर रहा है। अगर मैं ये बोलूं कि इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं तो हम सब जानते हैं electron are flowing in opposite direction of current, ऐसा होता नहीं होता, with some velocity and that velocity is known as drift velocity. उस वेलोसिटी को क्या बोलते हैं हम, ड्रिफ्ट वेलोसिटी बोलते हैं। तो यहां पर इस वायर में जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो कहां की ओर मूव कर रहे होंगे, इस डायरेक्शन में मूव कर रहे होंगे with some velocity, drift velocity which is VD। ऐसा है या नहीं है? तो this is my another example of moving charge, ठीक है। एक तो ये है, ये बड़ा महंगा एग्जांपल है, इसमें हमको मतलब इसमें हमसे प्रैक्टिकल तो नहीं हो सकता, ठीक है, हो सकता है लेकिन हमें क्या चाहिए, बहुत बड़ा खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है, बहुत बड़ी लैब चाहिए, हमारे बस की नहीं है। हमें क्या लेना पड़ेगा, एक सस्ता एग्जांपल, एंड दैट सस्ता एग्जांपल इज दिस थिंग, एक current carrying wire. Current carrying wire का मतलब इस वायर में क्या मूव कर रहा है एक्चुअल में, चार्ज मूव कर रहा है। समझ में आई बात? ओके। अब अगर मेरे को एग्जाम्पल पता चल गया है, यानी मुझे किसमें इफेक्ट देखना है, तो मैं क्या ले लूंगा यहां पर, सिंपल से दो वायर ले लूंगा। क्या कर लूंगा, दो वायर ले लो। देखो इस तरीके से ले लो, ओके, इस तरीके से, इसमें हटा दूं मैं, देखो ध्यान से देखना, मैंने क्या ले लिया, एक वायर लिया, दो वायर मान लो, एक ही वायर लो, ठीक है, एक लंबा सा वायर ले लो यूं करके, ठीक है, आपके घर में पड़ा होगा, और वायर लो यूं करके, और उसका एक एंड ये है और एक, ठीक है, एक ही वायर है, देखना ध्यान से देखना। और मैं दोनों वायर को क्या कर दिया, ऐसा लटका दिया, ऐसा लटका दिया, दोनों नहीं एक्चुअल में एक ही वायर है, ठीक है, ये एक ही वायर है, बस ये क्या कर रखा है, लटका रखा है इस तरीके से, यूं करके लटका दिया मैंने यूं करके, और ये ज्वाइन हो रखा है ऊपर, और इसके जो नीचे के एंड है उनको भी क्या कर दिया मैंने, एक इस तरीके से बैटरी से ज्वाइन कर दिया, यूं करके क्या कर दिया, इस बैटरी से ज्वाइन कर दिया, ठीक है। दिस इज माई बैटरी, ये क्या है मेरा सेल बोल दो या बैटरी बोल दो, जो आपकी मर्जी है वो बोलो, ठीक है। And we are saying this is positive terminal of battery and this is negative terminal of battery. तो ये क्या था, मेरे पास एक वायर था जिस वायर को मैंने इस तरीके से लटका दिया। नाउ फिलहाल के लिए अज्यूम कर रहा हूं मैं, इसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं कर रही है, यानी यहां मैंने क्या कर रखा है, सर्किट मेरा ब्रेक कर रखा है, ठीक है। सर्किट मेरा क्या है, ब्रेक है, सर्किट क्या है, ओपन है, ठीक है, क्लोज नहीं है। कैसा है सर्किट यहाँ मेरे पास ओपन है, यानी स्विच क्या हो रखा है मेरा, ऑफ हो रखा है, ठीक है, क्लियर है इतनी बात। यानी इस पर कोई भी करंट फ्लो नहीं कर रही है, और जो ये वायर है ये दोनों क्या है, इस तरीके से स्ट्रेट है। ये लैब में एक्सपेरिमेंट हो रहा है, हाँ ठीक है, समझ समझ में आ रही बात ना। अब मैंने क्या किया, इस वायर को मैंने यहां पर कनेक्ट किया, यानी मैंने इसको क्या किया, क्लोज किया, इस सर्किट को क्या किया मैंने, क्लोज किया। जैसे मैं सर्किट को क्लोज करूंगा, हम सब जानते हैं इस बैटरी से क्या होगी, करंट फ्लो होगी, होगी नहीं होगी, आंसर है हाँ जी होगी। यानी यहां पर करंट ऐसे जाएगी, यहां से करंट जाएगी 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 जाएगी, और ये, ये वायर है यहां पर, और फिर यहां से क्या आ जाएगी, इस तरीके से वापस आ जाएगी। ऐसा होगा नहीं होगा, ओके। अब देखो ये क्या है, एक करंट कैरिंग वायर है, और ये क्या है, एक करंट कैरिंग वायर है। यहां पर करंट कैसे जा रही है, ऊपर जा रही है, यहां करंट कैसे जा रही है, नीचे जा रही है, जा रही नहीं जा रही।
और ये देखा गया, ये सब एक्सपेरिमेंट हो रहा है, और ये देखा गया कि जैसे ही इसमें मैंने इस तरीके से करंट फ्लो करी कि इसमें ऊपर को और इसमें नीचे को, तो ये वायर थोड़ा इधर की ओर शिफ्ट हो गया और ये वायर थोड़ा इधर की ओर शिफ्ट हो गया। इसका मतलब इस वायर ने इस वायर को क्या कर दिया, रिपेल कर दिया। एक्चुअल में क्या हुआ, जैसे ही करंट फ्लो करी ये वायर यहां पर रहा ही नहीं, यहां पर सर डेड लगा दो, यानी ये वायर यहां पर अब रहा ही नहीं। क्या हो गया, यहां से थोड़ा सा दूर हट गया, और कहां की ओर हटा, बाहर की ओर। यानी अब सिचुएशन क्या है, ये वायर कैसा हो गया है, ऐसा हो गया है। कैसा हो गया वायर, ऐसा हो गया। और जैसे ही वायर ऐसा हुआ, इसका मतलब यहां पर क्या लग रहा है, इन दो वायर के बीच रिपल्सिव फोर्स लग रहा है। अब ये करंट इधर फ्लो नहीं कर रही है, करंट कहां फ्लो कर रही है, इधर फ्लो कर रही है। पहले सिचुएशन ये थी, ये कनेक्ट करने से पहले, यहां पर ज्वाइन करने से पहले, या बोलते क्लोज करने से पहले कंडीशन ये थी। जैसे मैंने सॉरी हाँ जैसे मैंने इस सर्किट को क्लोज किया और क्लोज करते ही इसमें करंट फ्लो करी और ऐसा देखा गया एक्सपेरिमेंटली कि इस वायर ने इस वायर को क्या कर दिया, रिपेल कर दिया, और कुछ इस टाइप की सिचुएशन यहां पर बन के आ गई। यानी इन दोनों करंट कैरिंग वायर में, जिसमें यहां पर करंट कहां की ओर जा रही थी, अपवर्ड डायरेक्शन में जा रही थी, यहां कैसे जा रही थी, डाउन जा रही थी। यानी यहां पर अगर मैं बोलूं कि ये दोनों पैरेलल वायर थे, तो यहां पर जो करंट है वो कैसी है, एंटी पैरेलल है। कैसी है, एंटी पैरेलल है, है या नहीं है, एंटी पैरेलल। यानी जब भी करंट क्या करती है, दो वायर में, दो समीप रखे वायर में एंटी पैरेलल फ्लो करती है, और ये बहुत समीप रखे हैं, बहुत दूर नहीं है ये, ये लगभग एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है दोनों वायर। कितनी डिस्टेंस पर है, एक सेंटीमीटर, उससे ज्यादा नहीं है। पता चला एक वायर यहाँ है, दूसरा वायर आपने कहीं और जगह रख दिया, कह रहे हो उसके बीच क्या लग रहा है, फोर्स लग रहा है। नहीं, ये वायर क्या है, बहुत समीप है, समीप है, और कितने समीप है, एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। ठीक, क्लियर है बात। तो ऐसा देखा गया, यानी यहां पर करंट ऊपर क्यों जा रही है, यहां करंट नीचे क्यों, दोनों में क्या लगा, रिपल्सिव फोर्स लगा। और जैसे ही ऐसा देखा साइंटिस्ट ने, उनके दिमाग में क्वेश्चन आया कि मतलब ये हो क्यों रहा है, कि इसमें ये रिपल्सिव फोर्स लग क्यों रहा है। देखो, पहला एक्सप्लेनेशन तो अगर कोई ज्यादा दिमाग न लगाए और भागना चाहे और सिंपल सा एक्सप्लेनेशन देना चाहे, वो ऐसा बोल सकता है। वो क्या बोल सकता है, देखो, वो ये बोल सकता है कि यहां पर क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। और क्यों बोलेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, देखो थोड़ा बहुत लॉजिक दे सकता है, ठीक है, ये है नहीं है ये लॉजिक, मतलब जो मैं बोलने वाला हूं ये एक्चुअल में होगा नहीं, लेकिन सुन लो होगा क्या। वो क्या बोलेगा, ठीक है, एक आम आदमी क्या बोलेगा कि मैंने यहां पर क्या किया, इस तरीके से बैटरी लगाई, और बैटरी लगाई तो बैटरी से इसमें क्या गए, इलेक्ट्रॉन गए, ठीक है। और अगर यहाँ इलेक्ट्रॉन गए, इलेक्ट्रॉन गए, इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें इलेक्ट्रॉन ऊपर क्यों जा रहे हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन नीचे क्यों जा रहे हैं, ठीक है, ऐसा होगा नहीं होगा। और दोनों में इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी इलेक्ट्रॉन है, इसमें भी इलेक्ट्रॉन है, and same charge repel each other, ऐसा होगा नहीं होगा, ठीक है। थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन ऐसा हो सकता है, लेकिन ये जो एक्सप्लेनेशन मैंने बोला ये क्या है, रॉन्ग एक्सप्लेनेशन है। ये क्या है, गलत एक्सप्लेनेशन है। क्यों है गलत एक्सप्लेनेशन, उसका एक रीजन दिया गया। देखो, अगर मैं ये बोलूं कि यहां पर जो लगने वाला फोर्स है वो क्या है, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सिव फोर्स है। कैसा फोर्स है, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सिव फोर्स है। तो यहां पर क्या होगा, एक, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड होगा, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्सिव है, अट्रैक्टिव फोर्स कब लगता है? जब वहां पर क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड होता है। तो ये यहां पर क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड होना चाहिए। और वो जानने के लिए यहां पर क्या रख दिया गया, एक टेस्ट चार्ज रख दिया गया। क्या रख दिया गया, एक टेस्ट चार्ज। माना ये क्यू उठाकर इधर रख दिया मैंने, टेस्ट चार्ज रख दिया। तो इस टेस्ट चार्ज पर कुछ ना कुछ फोर्स लगना चाहिए था, नहीं लगना चाहिए था? आंसर है हाँ जी लगना चाहिए था, लेकिन इस टेस्ट चार्ज में कोई भी फोर्स नहीं लगा। इसका मतलब क्या हुआ कि भैया यहां पर जो फोर्स लग रहा है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक तो नहीं है, इलेक्ट्रोस्टैटिक तो नहीं है, कुछ नया फोर्स यहां पर अब क्या हो गया है, क्रिएट हो गया है। बोलते हैं क्रिएट नहीं हुआ, कोई नया फोर्स यहां पर लग रहा है जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं। वो नेचर में पहले से है लेकिन उसके बारे में हम नहीं जानते हैं, और वो इलेक्ट्रोस्टैटिक तो बिल्कुल नहीं है। उसका जो हमें एक्सप्लेनेशन है वो यहां से देखने को मिला कि क्यू चार्ज रखने पर उस क्यू चार्ज पर कोई फोर्स नहीं लगा, या बोलते हैं टेस्ट चार्ज रखने पर इस टेस्ट चार्ज में कोई फोर्स नहीं लगा। ठीक, क्लियर है बात ना। फिर क्या किया गया, और इसके नेचर के बारे में जानने के लिए, इस फोर्स के नेचर के बारे में जानने के लिए थोड़ा सा इसी एक्सपेरिमेंट को मॉडिफाई किया गया। देखो कैसे मॉडिफाई किया गया, सेम कंडीशन रहने दी कि मेरे पास एक इस तरीके से ये वायर है, ठीक है, ये इनिशियल वायर ऐसे था यूं करके, और ये वायर ऐसे। अब देखो क्या कर दिया ना, जो ये वायर ऐसे है इसको पलट दिया, पलट दिया मतलब ऐसा कर दिया, यानी इसको ऐसा बना दिया सिस्टम को पलट के यूं कर घुमा के कि दोनों में करंट क्या जा रही है, सेम डायरेक्शन में जा रही है, दोनों में करंट सेम डायरेक्शन में जा रही है। तो कैसे, उसको कैसे करोगे आप, जो ये एंड है ना, ये वाला एंड, इसको कहाँ ले आए, नीचे ले आए। सुन रहे हो बात को, इसको आप खींच सकते हो, मतलब तार क्या है बहुत लंबा है, ये कॉइल नहीं है, ये ऐसा करने का रीजन क्या है कि ये तार बहुत लंबा है, इसको आप ऐसे घुमा सकते हो तार को, समझ में आई बात। तो ये तार यहां से घुमा के क्या कर दिया, ऐसा कर दिया कुछ, ठीक है। जो ये पहले कहाँ था, ऊपर था, उसको नीचे ले आए, उस एंड को कहाँ ले आए हम, नीचे ले आए। अब वो एंड कहां पर है, ये इधर पर है, क्लियर है बात। और जो ये वाला एंड था इसको कहां पहुंचा दिया, ऊपर पहुंचा दिया, जो ओके सॉरी यार, ओके इसको कहां पहुंचा दिया, इधर पहुंचा दिया, यानी ये एंड कहां गया, आप इधर आ गया, ठीक है, ये इस तरीके से, क्लियर है बात, ठीक है। और यहां पर क्या लगा दी, इस तरीके से अगेन बैटरी लगा दी, यूं फिर यूं, और ये क्या है यहां पर बैटरी है, और ये बैटरी का कौन सा टर्मिनल है, पॉजिटिव टर्मिनल, और ये कौन सा है हमारा नेगेटिव टर्मिनल है। अब देखो करंट अगेन ऐसे फ्लो करके, मैंने पहले करंट बना दी यहाँ पर बैटरी लगाने से पहले, वेरी गुड भैया, ठीक है। देखो वैसे ही जाएगी वैसे, ठीक है, यहाँ से करंट जाएगी यूं करके, ये करंट गई, फिर इस वायर से होते हुए इधर इधर इधर, फिर इस वायर से कहाँ चले जाएगी, ऐसे ऊपर जाएगी, जाएगी नहीं जाएगी। और इस टाइम पर करंट क्या है, दोनों में सेम डायरेक्शन में है, और फिर यहां से होते हुए दोबारा इस बैटरी में आ जाएगी, ठीक है। इस बार करंट क्या है, दोनों में सेम डायरेक्शन में, दोनों कहाँ है, अपवर्ड डायरेक्शन में है या नहीं है। तो यहां पर एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा क्या हो गया, चेंज हो गया। जहां यहां एक अपवर्ड डायरेक्शन में था, दूसरा डाउनवर्ड डायरेक्शन में था, यहां पर दोनों क्या है, करंट कहां है, अपवर्ड डायरेक्शन में है। इस केस में यह देखा गया, जैसा यहां क्या हो रहा था, रिपल्सिव हो रहा था, अब यहां पर रिपल्शन नहीं हुआ, यहां पर क्या हुआ, अट्रैक्शन हुआ। यहां पर क्या हुआ, अट्रैक्शन हुआ। ये जो वायर है ना, जैसे इसमें करंट फ्लो करी, करंट फ्लो करने से पहले सिचुएशन क्या थी, ये थी, जब यहां पर करंट फ्लो नहीं कर रही थी, यानी जब मैंने इसको इस तरीके से क्या था, ये ओपन था हमारा सर्किट, क्या था, ओपन था, तो यहाँ पर कोई करंट फ्लो नहीं कर रही थी, तो दोनों वायर क्या थे, इस तरीके से सीधे थे, ठीक है। और जैसे ही इसमें क्या करी, करंट फ्लो करी, ये वायर क्या हो गए, एक दूसरे की ओर आकर्षित हो गए, यानी यहां पर क्या लगा, अट्रैक्शन का फोर्स लगा। यानी अब ये वायर यहां पर नहीं है, जैसे ही मैंने इसको क्या किया, इधर ऐसे कनेक्ट किया ना, ये वायर यहां पर नहीं रहे, ये वायर क्या हो गए, यहां से थोड़ा सा शिफ्ट हो गए। और कहां की ओर शिफ्ट हुए, अंदर की ओर शिफ्ट हुए। किस तरीके से, इस तरीके से। यानी सिचुएशन क्या होगी, कुछ ऐसी होगी। इस केस में सिचुएशन क्या होगी, कुछ ऐसी होगी। यानी यहां पर क्या लग रहा है अभी, अट्रैक्शन लग रहा है, और अभी करंट यहां नहीं है, और करंट कहां है, इन वायर में है। और करंट क्या हुए, सॉरी जो वायर है वो क्या हो गए, एक दूसरे की ओर इस तरीके से आकर्षित हो गए, या बोल सकते हैं अट्रैक्ट हो गए। यहां पर क्या हो रहा था, जब करंट एंटी पैरेलल थी तब यहां पर क्या हो रहा था, रिपेल हो रहा था। क्या हो रहा था, रिपल्सन हो रहा था। क्या हो रहा था, रिपल्सन। और जब करंट कैसी है, पैरेलल है, कैसी है करंट, पैरेलल है, तब यहां पर क्या हुआ, हमारा अट्रैक्शन हुआ। कैसा हुआ, अट्रैक्शन हुआ। अब देखो एक चीज और, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का नेचर होता है when both the charge are same, if this is positive and this charge is also positive, then force will be repulsive. तब फोर्स कैसा होगा, रिपल्सिव होगा, होगा नहीं होगा। एंड दूसरा कैरेक्टर होता है when both charge are opposite, एक प्लस है और एक माइनस है, then force will be attractive. तब फोर्स क्या होगा, अट्रैक्टिव होगा। इसको ऐसे ही बोल सकते हैं, when both the charges are parallel then force will be repulsive, and when both the charge are anti parallel, यानी एक दूसरे के एंटी पैरेलल, एक दूसरे के opposite, then force will be attractive. क्या इसका नेचर भी ऐसा ही है? जो फोर्स यहां पर लग रहा है, क्या इसका, इस फोर्स का नेचर भी ऐसा ही है? आंसर है नहीं। देखो यहां पर क्या है, एंटी पैरेलल है, और अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता ना तो यहां पर क्या होना चाहिए था, अट्रैक्शन होना चाहिए था। और यहां पर क्या है, पैरेलल है, अगर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता ना तो यहां पर क्या होना चाहिए था, रिपल्सन होना चाहिए था। क्यों? Both the current are flowing in same direction और we can say parallel condition है। लेकिन यहां हो क्या रहा है, अट्रैक्शन, और यहां क्या आ रहा है, रिपल्सन। इसका मतलब this force is not electrostatic force, electrostatic force तो बिल्कुल नहीं है। तो ये फोर्स है कौन सा? Answer is this force is magnetic force. कौन सा फोर्स है? This force is magnetic force. The force between these two wire और these two wire is nothing but magnetic force. कौन सा फोर्स है? मैग्नेटिक फोर्स है। तो यहां पर लिख के चलेंगे तो force between, force between current carrying, current carrying wire is magnetic force, is magnetic force. And this was the first time, ये जो एक्सपेरिमेंट है ना, this was the first time when we introduced magnetic force. यही एक्सपेरिमेंट था जब हम पहली बार किससे परिचित हुए, मैग्नेटिक फोर्स से परिचित हुए। ठीक है, एक लॉरेंज नाम के साइंटिस्ट थे, एक बहुत अच्छी कहानी आपको क्लास ट्वेल्थ में आपके सर ने आपको सुनाई होगी कि वो अपनी लैब में थे और एक करंट कैरिंग मतलब वायर क्या कर रहे थे, दूसरे को इस तरीके से अट्रैक्ट कर रहे थे, ठीक है। तो यहाँ ये जो मेरे पास एक्सपेरिमेंट है, इस एक्सपेरिमेंट ने पहली बार बताया कि मतलब एक फोर्स होता है जिस फोर्स का नाम क्या होता है, मतलब उस फोर्स का नाम क्या दिया गया, मैग्नेटिक फोर्स दिया गया। अब देखो जैसे यहाँ पर मेरे पास क्या था, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स था, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स किसी एक टेस्ट चार्ज में कब लगता है, जब वो टेस्ट चार्ज कहाँ रखा होता है, उसके इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में रखा होता है। तो इसका मतलब यहां पर ये जो वायर है वो इस वायर के कहां रखा हुआ है, मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, या ऐसा ही बोल सकते हैं ये जो वायर है इस वायर के मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। यानी करंट कैरिंग वायर के बीच, या बोलते हैं करंट कैरिंग वायर के आसपास एक फील्ड प्रोड्यूस हो जाता है, and this field is known as magnetic field. तो field around current carrying wire, तो यहां पर लिखो field, field, field around, around current carrying wire, current carrying wire is called, is called कौन सा फोर्स, सॉरी क्या बोलते हैं उसको हम, magnetic field, is called magnetic field. उसको हमने क्या बोला है, मैग्नेटिक फील्ड बोला है। अब कुछ बच्चों को लग सकता है कि मतलब अभी तक बातें जो चल रही है ना वो यही चल रही है कि मतलब हम हवा में तीर मार रहे हैं, हमने खाली खाली बोल दिया कि यहाँ पर मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, यहाँ पर क्या लग रहा है, मैग्नेटिक फील्ड है, तभी यहाँ पर मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है, ऐसा बोल दिया। तो अब प्रूफ करो कि भाई यहां पर जो फोर्स है, हम बोलते हैं यहाँ पर जो फील्ड है वो कौन सा फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है। और उसे प्रूफ करना और इस मैग्नेटिक फील्ड को आइडेंटिफाई करना बहुत ही क्या है, सिंपल है। कैसे करेंगे, उसके लिए मुझे क्या चाहिए, एक चीज चाहिए जो किसके पास थी, जैक स्पैरो के पास थी, और वो जैक स्पैरो उसको किसी को देना नहीं चाहता था, एंड that is compass. <laughs> वो क्या है, कंपस है, ये चीज है, ठीक है। तो ये चीज चाहिए हमको, समझ में आ गई ना बात। तो अब क्या करेंगे हम, कंपस क्या होता है, अगर इस कंपस की बात करें तो कंपस में क्या होती है, एक इस तरीके से निडल, निडल होती है जो हमेशा कहां की ओर डायरेक्टेड होती है, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में डायरेक्टेड होती है, यानी नॉर्थ डायरेक्शन में। जो इसका लाल लाल है ना, ये किस डायरेक्शन में होता है, नॉर्थ डायरेक्शन में होता है। लेकिन जब हम अपने लैब में कोई मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं, जैसे इस वायर ने यहां पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस किया, तो जो वायर के द्वारा प्रोड्यूस किया गया मैग्नेटिक फील्ड है वो अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के कंपेयर में क्या होता है, बहुत ज्यादा क्या होता है, स्ट्रांग होता है। तो जैसे ही मैं इस कंपस को क्या रखूंगा, इस मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में रखूंगा, या बोलते हैं इस वायर के समीप ले जाऊंगा, तो इसमें क्या आना चाहिए, डिफ्लेक्शन आना चाहिए, और इसमें डिफ्लेक्शन आया। अब इस-, इससे तो आएगा नहीं, बिकॉज ये क्या है, पेन से लिखा हुआ है। लेकिन जब आप करोगे ना इसको घर पर एक्सपेरिमेंट करोगे तब वहां पर क्या आएगा, डिफ्लेक्शन आएगा। और मेरे को टाइम मिला या फिर मैं इस टाइप के तार, अ, इकट्ठा करने में कामयाब रहा तो इस एक्सपेरिमेंट को मैं भी कर दूंगा और नीचे क्या दे दूंगा, लिंक दे दूंगा कि आप वहां से देख लो, ठीक है। क्लियर है बात।
ओके, तो होगा क्या, जैसे मैं इसको क्या रखूंगा, इस कंपास को उसके पास ले जाऊंगा तो इस कंपास की निडल में क्या लगेगा, डिफ्लेक्शन फोर्स लगेगा, और एक कंपास की निडल किस डायरेक्शन में मुड़ जाएगी, इस वायर के मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या हो जाएगी, मुड़ जाएगी। और वहां से हम क्या क्या बोल देंगे या फिर क्या कंफर्म कर देंगे कि यहां पर जो फील्ड है वो कैसा फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है, और इन दो वायरों के बीच लगने वाला जो फोर्स है वो कौन सा फोर्स है, हमारा मैग्नेटिक फोर्स है। समझ में आ गई इतनी बात, ठीक। ये क्या है, मैग्नेटिक फील्ड की कहानी है या फिर मैग्नेटिक फोर्स की कहानी है। एंड दिस इज our, यहां पर जो फील्ड प्रोड्यूस हुआ वो कौन सा फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है। ओके, अब बात करते हैं किसकी, कि डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है, कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हो गई कहां की ओर। देखो वो कैसे निकालेंगे, अगेन हम उसको कैसे निकालेंगे, एक्सपेरिमेंट की हेल्प से निकालेंगे, ठीक है। तो अब हेड डालो क्या इस तरीके से, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, कि इस वायर के कारण, या बोलते हैं इस वायर का जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी डायरेक्शन कहां की ओर होगी, या फिर इस वायर का जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी डायरेक्शन कहां की ओर होगी। तो हिंट के डालना हमको direction of magnetic field, direction of magnetic field. Okay, again क्या करो, एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है। इसमें ज्यादातर चीजें क्या हो रखी है, एक्सपेरिमेंटली ही हो रखी है, ठीक है। देखो एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, कुछ ऐसा लो कि एक वायर लो यूं करके, ठीक है, एक वायर ले लिया मैंने यूं करके, जिसको मैंने लटका दिया यूं करके, ऊपर से लटका दिया, और अज्यूम करो इस वायर में क्या कर रही है, करंट फ्लो कर रही है। इस वायर में क्या कर रही है, इस तरीके से करंट फ्लो कर रही है। ये वायर है मेरा, इसको मैंने ऐसे लटका रखा है, और इस वायर में क्या कर रही है, इस तरीके से करंट फ्लो कर रही है, ठीक है। या फिर ऐसे बोल दो, ठीक है, इससे भी होता है, जो आपका चार्जर है ना, इससे भी होगा। इस चार्जर के समीप आप इसको जब चार्ज में लगाओगे और उसके समीप जब इस कंपास को ले जाओगे, इसमें थोड़ा सा डिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। ये करना आप, ओके, क्योंकि जितने भी वायर आप अपने कान में इधर उधर डाल रहे हो ना, वो सब क्या होते हैं, एक मैग्नेट होते हैं एक टाइप के। ये क्या वायर है, ठीक है, इसमें क्या करेगी, करंट फ्लो करेगी, करेगी नहीं करेगी, आंसर है हाँ जी करेगी। अगर मैं इसको क्या करूंगा, मोबाइल में लगाऊंगा इधर और इसको मैं सॉकेट में डालूंगा या फिर उसको अडेप्टर में डालूंगा, अडेप्टर को सॉकेट में डालूंगा, तो इसमें क्या करंट फ्लो करेगी, ऊपर या नीचे डिपेंड करेगा वो, ठीक है, मतलब ऊपर करेगी अगर मोबाइल चार्ज हो रहा है तो ऐसे क्या करेगी, करंट फ्लो करेगी ना। अगर इसमें ऐसे करंट फ्लो कर रही है तो इसका मतलब जब मैं इसके सामने क्या क्या ले जाऊंगा, मैग्नेटिक इस, इसको ले जाऊंगा, कंपास को ले जाऊंगा, तो ये जो कंपास की निडल है वो किस डायरेक्शन में मुड़ जाएगी, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में मुड़ जाएगी, ठीक है। और मैं क्या करूंगा, अलग अलग पॉइंट पर इसको देखूंगा यूं करके, ठीक है। ये क्या हो रहा है, एक्सपेरिमेंट हो रहा है लैब में, ठीक है। मैंने क्या किया, इसको अलग अलग पॉइंट पर इस कंपास को ले गया और हर पॉइंट पर कंपास की निडल उस डायरेक्शन में मुड़ जाएगी जिस डायरेक्शन में हमने क्या लगा रखा है, सॉरी जिस डायरेक्शन में इस वायर का मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, पॉइंटेड होगा। और ये देखा गया, मैं सीधे रिजल्ट लिख दूं, रिजल्ट क्या आया, क्योंकि यहां पर तो करना मुश्किल मुश्किल है, ठीक है। मैं सीधे सीधे क्या लेता हूँ, रिजल्ट लिख देता हूँ। देखो रिजल्ट क्या, क्या आया, कोई इस तरीके का आया कि अगर मेरे पास ये वायर है जिसमें करंट कहाँ की ओर जा रही है, ऊपर की ओर जा रही है, और कितनी करंट जा रही है, आई करंट जा रही है, और इसके चारों ओर मैंने कुछ पॉइंट कंसिडर करे, माना इसके चारों ओर मैंने इस तरीके से एक पॉइंट ये बोला और एक पॉइंट ये बोला, एक पॉइंट ये बोला, एक पॉइंट ये बोला, एक पॉइंट ये बोला और एक पॉइंट ये बोला। इन पॉइंट में मैंने बार बारी बारी से क्या रखा, कंपास रखा, और मैंने क्या फाइंड करना चाहा, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन फाइंड करनी चाहिए, और पाया गया कि यहाँ मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन कैसे है, ऐसे है, और यहाँ मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन कैसे है, ऐसे है, और यहाँ पर कैसे है, ऐसे है, यहाँ पर कैसे है, ऐसे है। कैसे पता चला, इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगी, निडल ऐसे पॉइंट हो जाएगी, ठीक है, और यहाँ पर कैसे है, ऐसे है, यहाँ पर कैसे है, ऐसे है। यानी इस करंट कैरिंग वायर के चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड कैसा है, सर्कुलर है। कैसा मैग्नेटिक फील्ड है, सर्कुलर मैग्नेटिक फील्ड है। मैग्नेटिक फील्ड कैसे घूम रहा है, इस तरीके से गोल गोल घूम रहा है। क्लियर है इतनी बात, ओके। ना अब इसके लिए क्या बनाया गया, एक रूल बनाया गया, क्योंकि हर बार तो हम कंपास लेके जा नहीं सकते हैं, तो उसके लिए एक रूल बनाया गया, एंड आप उस सब उस रूल के बारे में जानते हो, and that rule is right hand thumb rule. क्या होता है वो, राइट हैंड थंब रूल होता है, ठीक है। क्या करते हैं हम, कोई ऐसा करते हैं कि अगर मेरे पास क्या है, एक इस तरीके से ये करंट कैरिंग वायर है जिसमें इस डायरेक्शन में क्या कर रही है, करंट फ्लो कर रही है, और आपसे पूछा गया कि इस पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन क्या होगी, इस पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन कहां पर, कहां की ओर होगी। देखो क्या करोगे, सबसे पहले आप इस वायर को, इस वायर में क्या करोगे, जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रही है, ध्यान सुनना बात को, जिस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रही है उस डायरेक्शन में अपने थंब को करोगे, ठीक है, thumb in the direction of current, और फिर उसके बाद ऐसा करने के बाद थंब को करंट की डायरेक्शन में करने के बाद इस वायर को होल्ड करोगे, और होल्ड करते समय जिस डायरेक्शन में आपकी अंगुलियां मुड़ रही हैं, होल्ड करते समय जिस डायरेक्शन में आपकी अंगुलियां मुड़ रही हैं वही डायरेक्शन किसकी होगी, मैग्नेटिक फील्ड होगी, मैग्नेटिक फील्ड की होगी। कहां की ओर मुड़ रही हैं, अंदर की ओर मुड़ रही हैं, तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन कहां की ओर होगी, अंदर की ओर होगी। और हमेशा अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड क्या है, एक टाइप से वेक्टर बोल सकते हैं उसको, ठीक है, वेक्टर तो नहीं बोलते, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी देर के लिए क्या बोल दो, वेक्टर बोल दो। तो एज ए वेक्टर होता है ना, तो ये क्या है, वेक्टर है। तो अगर अंदर की ओर जा रहा है वेक्टर तो आपको वेक्टर क्या दिखेगा, यानी तीर का क्या दिखेगा, पीछे वाला हिस्सा दिखेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा कैसे होगा, इस तरीके से होगा, यानी ऐसे क्रॉस, क्रॉस का मतलब मैग्नेटिक फील्ड कहाँ की ओर है, अंदर की ओर है, ठीक है, यानी अंदर की ओर करने का मतलब डाउन साइड बोल सकते हैं इसको हम, डाउनवर्ड, कैसा है, डाउनवर्ड, ठीक है, या फिर on to the, into the paper, कैसे, इन टू द पेपर शीट, या फिर इन टू द बोर्ड, ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं बोलूं कि इस पॉइंट पर क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड, इस पॉइंट पर, तो अगेन क्या करो, देखो इस थंब को कहां की ओर करो, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में करो, कर दिया मैंने मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में, यहां निकालना है, और जहां निकालना है ये उधर, उधर की ओर होना चाहिए, ये हथेली, पता फिर भी ऐसे ही कर रहे हो, ठीक है, जहां निकालना है उधर, उधर की ओर क्या होना चाहिए, ये जो है ना ये हथेली उधर की ओर होना चाहिए, यानी यहां निकालना है तो हथेली कहां की ओर है, इधर की ओर है, और फिर थंब कहां की ओर है, करंट की डायरेक्शन में है। फिर क्या करो, तार को होल्ड करो, कर दिया होल्ड, और जैसे ही होल्ड किया अंगुलियां कहां की ओर आ रही हैं, बाहर की ओर आ रही है, यानी मेरी डायरेक्शन कहां की ओर होगी, बाहर की ओर, ठीक है। और बाहर की ओर दिखाने का मतलब आपको क्या दिखेगा, इसका ये टिप दिखेगा, तो टिप कैसे होगा, ऐसे गो ऐसा होगा, ये दिखेगा आपको, तो दिस इज लाइक दिस, यानी अपवर्ड, कहां की ओर होगा ये, अपवर्ड। अगर आप पेपर में देख रहे हो ना, कहां की ओर होगा, अपवर्ड।
कहाँ की ओर होगा, अपवर्ड, और ये क्या हो गया है, डाउनवर्ड। समझ में आई? तो इस तरीके से क्या करते हैं हम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। उस तरीके से अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास क्या है, इस तरीके से यहाँ पर एक लूप है, ये सर्कुलर लूप है यूं करके, और इसमें क्या कर रही है, इस तरीके से करंट जा रही है, यहाँ से करंट गई, फिर यहाँ गई और फिर यहाँ से इस तरीके से बाहर आ गई, और आपसे बोला इसके सेंटर पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी डायरेक्शन क्या होगी, दिस इज सेंटर, इसका सेंटर ओ है, तो इस सेंटर ओ पर मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन कहाँ की ओर होगी, बताओ कहाँ की ओर होगी। क्या करोगे, सिंपल सा जो थंब है वो किसकी डायरेक्शन में करोगे, करंट की डायरेक्शन में, और जहां मैग्नेटिक फील्ड निकालना है वहां की ओर क्या कर दोगे, इसे हाथ कर दोगे, ठीक है। ये क्या किया, thumb in the direction of current, और ये क्या है मेरे पास मैग्नेटिक फील्ड जहां निकालना है उधर की ओर ऐसे हाथ कर दिया, फिर इसको उंगलियों क्या करो, कर्ल करो, कर्ल किया उंगलियों को, और अंग-, उंगलियां कहां की ओर कर्ल हुई, अंदर की ओर, यानी मैग्नेटिक फील्ड कहां की ओर होगा, यहाँ पर अंदर की ओर होगा, यानी क्या आएगा यहाँ पर, क्रॉस आएगा, यानी डाउनवर्ड। किस डायरेक्शन में होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन, इस तरीके से होगा। क्लियर बा? आपको पीछे का दिखेगा तो मैंने क्या बना दिया यहाँ पर, क्रॉस बना दिया। क्लियर ना। अगर मैं एक और एग्जाम्पल दूं आपको इस तरीके से कि यहाँ पे मेरे पास क्या है, एक इसे आर्क टाइप का वायर है यूं करके, ठीक, और यहाँ से करंट ऐसे आई, फिर ऐसे आई, फिर ऐसे आई, फिर ऐसे आई, इसको मैंने आर्क वन बोल दिया, इसको मैंने आर्क टू बोल दिया, ये वाला this is arc one, this is arc two, और आपसे बोला गया कि इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, मतलब मैग्नेटिक फील्ड कहां, कहां की ओर होगा, due to this arc two and due to this arc one. देखो कहां निकालना है, इधर निकालना है, इधर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है, कहां निकालना है मैग्नेटिक फील्ड, इधर, और थंब किसी डायरेक्शन में होगा, इन सबसे पहले टू के कारण देखना है, ठीक है, टू के कारण देखेंगे तो this is the direction of our current, ठीक, करंट की डायरेक्शन ऐसे है, और यहां निकालना है, ऐसे कर्ल करो, ऐसे कर्ल करोगे तो कहां की ओर है, अंदर की ओर, अंदर की ओर है तो यहां पर क्या आ जाएगा हमारा, क्रॉस आ जाएगा। तो यहां पर क्रॉस आया किसके कारण, टू के कारण, दिस इज ड्यू टू मतलब सेकंड जो मेरे पास आर्क है। अगर फर्स्ट के कारण देखूं तो फर्स्ट के कारण यहां यही निकालना है, तो अगेन ये इसी डायरेक्शन में होगा, और लेकिन डायरेक्शन ऑफ, सॉरी हाँ, डायरेक्शन ऑफ करंट के डायरेक्शन में थंब, तो दिस इज थंब, ये क्या है मेरा थंब है, फिर कर्ल करो यूं करके, कहां की ओर है, ऊपर की ओर। तो एक के कारण जो फर्स्ट जो मेरे पास लूप है ये ऊपर वाली, इसके कारण मैग्नेटिक फील्ड कहां की ओर होगा, यहाँ पर ऊपर की ओर होगा, तो बना दो ऊपर की ओर ऐसे, तो this is due to one, okay, ये वन के कारण बाहर की ओर और टू के कारण अंदर की ओर, ठीक है, क्लियर हुई इतनी बात। और एक चीज और, अगर ये भूल जाओ तो दिस इज, ये क्या होता है, डाउनवर्ड, ये क्या होता है, डाउनवर्ड, और एक क्रॉस क्या होता है मेरा, अपवर्ड, सॉरी सॉरी गलत हो रहा है, दिस इज अपवर्ड, अपवर्ड, ये क्या होता है मेरा, अपवर्ड होता है, और जो ये क्रॉस है इसे हम क्या बोलते हैं, डाउनवर्ड बोलते हैं, डाउनवर्ड बोलते हैं, ठीक है, क्लियर है इतनी बात, ओके। अब देखो, अब बात ये तो किसकी होगी, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड की बात होगी। आई होप डायरेक्शन आपको समझ में आई होगी। अब आगे आने वाले लेक्चर में बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, बहुत सारे, अ, डेरिवेशन करेंगे, वहां पर डायरेक्शन का कॉन्सेप्ट और ज्यादा क्या हो जाएगा आपका, क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं किसकी, फोर्स की बात करते हैं, डायरेक्शन ऑफ फोर्स, ठीक है। इसको लिख लेना, this is also known as right hand thumb rule. जो हमने यहाँ पर लिखा ना, इसे हम क्या बोलते हैं, राइट हैंड थंब रूल बोलते हैं। जो हमने लिखा है यहाँ पर, इसे हम क्या बोलते हैं, राइट हैंड थंब रूल बोलते हैं, ठीक है। अपने हाथ से लिख लेना है इसको, जो भी इसमें लिखना है कि जब करंट फ्लो कर रही है तो thumb will be in the direction of current and the direction in which our finger are curling, this direction will be direction of magnetic field. Okay, ये लिखने को कभी नहीं आएगा, लिखने को कभी नहीं आएगा, आपसे सिर्फ ये पूछेगा कि डायरेक्शन ऑफ करंट कहाँ की ओर होगी, बस, ठीक है, sorry direction of magnetic field कहाँ की ओर होगी। ओके, अब एंड नेक्स्ट हेडिंग क्या डालोगे आप? अब जैसे ये क्या था, राइट हैंड रूल किसके लिए था, क्या निकालने के लिए था, डायरेक्शन ऑफ magnetic field निकालने के लिए था। इसी तरीके से क्या बना देंगे, direction, sorry rule for force, rule for magnetic force. End डालो क्या, नेक्स्ट हेडिंग क्या डालो, rule for, for rule for magnetic force. Magnetic force के लिए रूल क्या होगा, देखो अगेन रूल कहां से लाएंगे हम, इन्हीं एक्सपेरिमेंट से लाएंगे, ठीक है। देखो कैसे लाएंगे, देखो ध्यान से देखो, मान लिया मेरे पास यहां पर क्या है, दो वायर है, एक वायर ये है और एक वायर ये है, and both wire are parallel to each other, दोनों वायर क्या है, एक दूसरे के पैरेलल हैं। ओके, और इसमें भी करंट इस तरीके से फ्लो कर रही है और इसमें भी करंट इस तरीके से क्या कर रही है, फ्लो कर रही है। It mean current are flowing in the same direction, और इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर अट्रैक्शन होगा, होगा नहीं होगा अट्रैक्शन। ओके, नाउ देखो अगर मैं इसको क्या बोल दूं, वायर वन बोल दूं, तो दिस इज वायर वन और ये क्या है मेरा वायर टू है, this is wire one and this is wire two है। ओके ना, अब सब हम सब जानते हैं फ्रॉम एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट हो रहा है और एक्सपेरिमेंट से हमसे हमको पता चला कि यहाँ पर क्या लगेगा, अट्रैक्शन लगेगा, because both are in same direction. और जब भी पैरेलल वायर होते हैं यहाँ पर उससे पैरेलल करंट फ्लो करती है तो यहाँ पर क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। यानी अगर मैं ये बोलूं कि this is force F on one due to two, F on one due to two, क्या लिख रहा हूं, ड्यू टू टू, इसे हम क्या बोलते हैं, F one two. F one two का मतलब क्या हुआ, force on one due to two, और कौन सा फोर्स है, मैग्नेटिक फोर्स है। और ये इसको क्या करेगा, इधर को अट्रैक्ट करेगा, वो भी इस डायरेक्शन में होगा। तो ये क्या है मेरे पास, एफ टू वन है। देखो यहां पर हमको फोर्स पहले से पता है कि एफ वन टू इधर की ओर होगा और एफ टू वन इधर की होगा, और कैसे पता है, बाई एक्सपेरिमेंट। एक्सपेरिमेंट करने के बाद ये पता है। अब यहां पर, यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो किसके कारण होगा, इस वायर के कारण होगा। अगर मैं इस वायर के कारण इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना चाहूं, ध्यान सुनना बात को, अगर मैं क्या करना चाहूं, उससे पहले एक क्वेश्चन और है कि इसमें ये एफ टू वन फोर्स क्यों लगा, इस वायर में ये एफ टू वन फोर्स क्यों लगा, यानी force in wire two due to one क्यों लगा। तो आंसर ये है, वो इसलिए लगा क्योंकि वायर टू कहां रखा हुआ है, वायर वन के मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है, तभी फोर्स लगा। अगर मैग्नेटिक फील्ड से बाहर होता ना तब फोर्स नहीं लगता, जैसे वहां पे इलेक्ट्रोस्टैटिक में था ना तभी फोर्स लगता था जब हम चार्ज को किसी एक सोर्स चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में रखते थे। यहां भी सेम कंडीशन होगी, इस वायर टू पर फोर्स तभी लगेगा जब वायर टू कहां रखा होगा, वायर वन के मैग्नेटिक फील्ड में रखा होगा।
अब मुझे क्या करना है फिर, इस वायर टू में जो इस वायर वन के कारण मैग्नेटिक फील्ड है उसकी डायरेक्शन क्या होगी, डायरेक्शन कैसे निकालोगे, अगेन हमारा right hand rule, right hand thumb rule. तो ये क्या है मेरे पास, डायरेक्शन ऑफ करंट इस वायर वन में। अब वायर वन में करंट देखनी है क्योंकि वायर वन का मैग्नेटिक फील्ड यहां देखना है, तो वायर वन में करंट कहां की ओर है, इन दिस डायरेक्शन। कर्ल करो, कहां की ओर आ रहा है, अंदर की ओर, यानी कहां की ओर है, अंदर की ओर है। तो अंदर की ओर दिखाने का मतलब ऐसे दिखा सकता हूं मैं इसको मैं, तो दिस इज मैग्नेटिक फील्ड। ये क्या है मेरे पास, magnetic field, let us say this one is B one, इसे क्या बोल दो, बी वन बोल दो, कितना बोल दो इसको, बी वन बोल दो। एंड जो करंट है वो कहां की ओर फ्लो कर रही है, इधर की ओर फ्लो कर रही है। करंट आई कहां की ओर फ्लो कर रही है, इधर की ओर फ्लो कर रही है। और आप यहां पर देख सकते हो कि जो फोर्स है, मैग्नेटिक फोर्स है, और जो मेरे पास बी है और जो करंट आई है, तीनों क्या है, एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं, है या नहीं है, ध्यान से देखो, आंसर है हाँ जी है। इसी को जो यहां पर मैंने निकाला कि फोर्स इधर की ओर लगेगा, मैग्नेटिक फील्ड इधर की ओर, करंट इधर, इधर की ओर है, इसी का एक सिंप्लीफाइड वर्जन या बोलते हैं एक ट्रिक बोल सकते हैं जिसको हम रूल भी बोलते हैं, and the rule is left hand rule. Left hand rule, left hand हमको ऐसा करना पड़ता है, ठीक है, और यहां पर हमको तीन उंगलियां ऐसे बाहर निकालनी पड़ती है। This is, uh, our middle finger, this is our index finger and this is our thumb, okay. और हमें क्या करना पड़ता है, जो मेरे पे इंडेक्स फिंगर है उसको हमें मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन में रखना पड़ता है, और जो हमारा ये है कौन, मिडिल फिंगर है, उसको हमने करंट के डायरेक्शन में रखना होता है, और ऑटोमेटिकली हमारा थंब किस डायरेक्शन में आ जाएगा, डायरेक्शन इन फोर्स में आ जाएगा। देखो मैग्नेटिक फील्ड कहां की ओर है, अंदर की ओर, करंट कहां की ओर, ऊपर की ओर, force will be in the direction of thumb. आई बात समझ में, समझ में आ गई? तो this, this is the thing, ये थिंग होगा, यानी फोर्स कहां की ओर लगेगा, इधर की ओर। तो ये क्या है, एक रूल है, this is the rule for force and this rule is known as left hand rule. तो इसे हम क्या बोलते हैं, लेफ्ट हैंड रूल बोलते हैं। तो इसके लिए रूल आया वो कौन सा आया मेरे पास, लेफ्ट हैंड रूल आया। इस रूल को कहीं ना कहीं नोट कर लो, या एक काम करो कल जाना और एक परमानेंट मार्कर लेना और यहां पर लिख देना this is for current I and this is for magnetic field B and this is for force F, ऐसे लिख देना भाई, तभी याद होगा, ठीक है। अब देखो तो फोर्स कहां की ओर, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड कहां की ओर, अंदर की ओर, करंट कहां की ओर, ऊपर की ओर, तो force will be in this direction. किधर है इतनी बात, ओके। अब देखो, अब तो यहां पर लिख लो थोड़ा बहुत कि अब जो लेफ्ट हैंड रूल है वो क्या है मेरे पास, जो मेरे पास क्या है, मिडिल फिंगर है, मिडिल फिंगर, मिडिल फिंगर है वो किस डायरेक्शन में होना चाहिए, direction of current, this is direction of current, direction of current. और जो मेरे पास इंडेक्स फिंगर है, इंडेक्स फिंगर है, तो this will be in the direction of magnetic field, in the direction of magnetic field, in the direction of, direction of magnetic field, magnetic field. एक चीज और, यहाँ मैंने इस पे बी लिख दिया, मैंने बताया नहीं कि मैग्नेटिक फील्ड को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, बी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो magnetic field is represented by B, ठीक है, बी वेक्टर बोलो, अभी वेक्टर बोलो उसको। वैसे एक और वर्ड आता है इसके लिए, हम भी डिस्कस करेंगे थोड़ी देर में हम। तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बी लिख दिया हमने, ओके। तो ऑटोमेटिकली जो हमारी थर्ड फिंगर होगी यानी थंब किस डायरेक्शन में हो जाएगा, this is direction of force, this is direction of force and this is magnetic force F M, F M for magnetic force. Clear हो गई इतनी बात। तो this is our left hand rule, ये क्या है हमारा लेफ्ट हैंड रूल है। अब यहां पर देखो ऑटोमेटिकली अगर मैं यहां पर आपको क्या निकालना चाहूं, वस्तु दिया ही हुआ है, तो अगर मैं ये बोलूं this is wire two, this is wire two, और वायर टू के कारण इस वायर वन में फोर्स लग रहा है, क्यों? क्योंकि इस वायर वन वायर टू के मैग्नेटिक फील्ड में रखा हुआ है। अब यहां पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर जो वायर टू के कारण मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी डायरेक्शन कहां की ओर होगी, कैसे निकालोगे, again by right hand rule, ठीक है। ये कहां की ओर है, ऊपर की ओर करंट है, और कर्ल करो इसको, कहां की ओर है मेरे पास मैग्नेटिक फील्ड कहां की ओर आ गया, ऊपर की ओर आ गया, यानी इन दिस डायरेक्शन। तो यहां पर मेरे पास सही लिख रहा हूं, हाँ ऐसे आएगा ना, ओके। तो जो मेरे पास यहाँ पर फील्ड आया वो कैसे आया, ऐसे आया, ऊपर की ओर आया, this is magnetic field B two, B two का मतलब magnetic field due to wire two. अगर मैं यहाँ पर क्या निकालना चाहूँ, फोर्स निकालना चाहूँ, अब देखो the current will be in upward direction, upward direction and our magnetic field भी इन योर डायरेक्शन, आपकी डायरेक्शन में होगा, ऐसे लिख लो, मैग्नेटिक फील्ड आपकी डायरेक्शन में, करंट ऊपर की डायरेक्शन में, और automatically force will be in this direction. तो फोर्स कहां की ओर होगा हमारा, इस डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक, किधर है इतनी बात, ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, force will be in this direction. तो ये क्या हो गया हमारा लेफ्ट हैंड रूल हो गया, या फिर किस तरीके से हम क्या करेंगे, जो मैग्नेटिक फोर्स है उसकी डायरेक्शन को फाइंड करेंगे, ठीक, क्लियर। इसमें आपको अभी कोई दिक्कत या कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। परेशानी दिक्कत हो भी रही है, आगे वाले लेक्चर में हम बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है, ओके। अब क्वेश्चन आता है कि ये तो कैसे पढ़ा हमने, थ्योरेटिकली पढ़ा कि मैग्नेटिक फोर्स क्या होता है। अब देखते हैं कि क्वांटिटेटिवली या बोल सकते हैं न्यूमेरिकली ये जो मैग्नेटिक फोर्स होता है इसकी वैल्यू कितनी होती है। और जो पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस मैग्नेटिक फोर्स की, की न्यूमेरिकल वैल्यू बताई, एंड ही वॉज लॉरेंज। तो यहां पे हिंट डालो क्या, लॉरेंज फोर्स लॉ, हिंट डालो क्या, लॉरेंज फोर्स लॉ। क्या हेडिंग क्या हो जाएगी, लॉरेंज फोर्स लॉ। और इसी को हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक फोर्स ही बोलते हैं। जो लॉरेंज फोर्स लॉ है वो किसको दिखाता है एक्चुअल में, मैग्नेटिक फोर्स को दिखाता है। किसको दिखाता है, मैग्नेटिक फोर्स को दिखाता है, ठीक है, क्लियर है बात, ओके। अब देखो फिर तो क्या होता है, अकॉर्डिंग टू, सीधे लिख के चलो, according to, according to this law, this law, if any charge Q, any charge Q moving, moving with velocity v, with velocity v in magnetic field B, magnetic field B, then force on Q, then force on Q is given by, is given by, इसको मैग्नेटिक फोर्स लिख देना, ठीक है, कैसा force, magnetic force, magnetic force on Q is given by F is equal to Q into V cross B. F is equal to Q into V cross B and here we have FM. FM का मतलब M किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो FM क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक फोर्स हो जाएगा। And this formula is very very important and this is known as this form, इसी फॉर्मूले को क्या बोलते हैं हम, लॉरेंज फोर्स लॉ बोलते हैं। नाउ अब बात आती है इसके डेरिवेशन की, क्या इसको ड्राइव कर सकते हैं हम, जरूरत ही नहीं है, because it is all come from experiment. ये किससे आ रखा है, एक्सपेरिमेंट से आ रखा है। जो एक्सपेरिमेंट अभी, अभी तक हमने किया ना, इसी से क्या आ रखा है, ये चीज आ रखी है। देखो यहां मेरे पास क्या है, this V is the velocity, V क्या है मेरे पास, वेलोसिटी है of current of Q charge, और B क्या है यहाँ पर, मैग्नेटिक फील्ड है, और एफ एम क्या है, मैग्नेटिक फोर्स है। यानी जो मेरे पास एफ एम होगा वो V और B के परपेंडिकुलर होगा। ऐसा था ना यहाँ पर, मैंने बोला था ना कि all three are mutually perpendicular. मैं ऐसा बोल सकता हूं कि अगर करंट इधर को फ्लो कर रही है, नेगेटिव चार्ज कहां की ओर फ्लो कर रहा है, नीचे की ओर फ्लो कर रहा है, तो पॉजिटिव चार्ज कहां की ओर फ्लो करेगा, in the direction of current. अगर मैं यहाँ पर Q बोलूं and Q is positive charge बोलूं तो पॉजिटिव चार्ज कहां की ओर फ्लो करेगा, in the direction of current flow करेगा। तो this is the direction of V, तो ये डायरेक्शन किसकी हो जाएगी मेरे पास, V की डायरेक्शन हो जाएगी, होगी नहीं होगी। इस डायरेक्शन में क्या फ्लो कर रहा है, प्लस चार्ज फ्लो कर रहा है, जब मैं प्लस चार्ज की बात कर रहा हूं, ठीक है। और ये क्या है मेरे पास, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, और ये क्या है मेरे पास, डायरेक्शन ऑफ फोर्स। तो यहां पर जो तीनों है एफ वी और एफ बी और वी, तीनों क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, जो कि इस फॉर्मूले से भी आपको देखने को मिल रहा है। And this is very very important formula. और इस फॉर्मूले को क्या नाम बोलते हैं हम, लॉरेंज फोर्स लॉ बोलते हैं। जैसे कूलाम लॉ का कोई ऐसे वो नहीं है ना, प्रूफ नहीं है, कूलाम लॉ का प्रूफ पढ़ा हमने, नहीं पढ़ा। हमने क्या बोला कि ये कहां से आ रखा है, एक्सपेरिमेंट से आ रखा है। सेम थिंग यहां भी है, ये कहां से आया, हमारा एक्सपेरिमेंट से आया, ठीक है। नाउ, नाउ ये क्या है मेरे पास, सिंगल मैग्नेटिक फोर्स की बात कर रहा है। लेकिन अब क्वेश्चन ये आता है, अगर कोई चार्ज मूव कर रहा है क्या उसका इलेक्ट्रोस्टैटिक बिहेवियर खत्म हो जाएगा? आंसर है नहीं, वो किसी दूसरे चार्ज को इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स तो लगाएगा ही ना। अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास दो कूलाम चार्ज ये है, दो कूलाम चार्ज ये है, और दोनों को मैं ऐसे ले जा रहा हूं, तो क्या उनके बीच कोई फोर्स नहीं लगेगा? लगेगा। और वो फोर्स क्या होगा मेरे पास, F equal to Q E के बराबर होगा। तो now, now net force on, now net force on, net force on Charge Q will be, charge Q will be क्या होगा मेरे पास, तो नेट फोर्स होगा F is equal to this is F E plus कितना हो जाएगा, एफ एम हो जाएगा। जहां पर एफ ई क्या है मेरे पास, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, और एफ एम क्या है मेरे पास, मैग्नेटिक फोर्स है। तो यहां से मेरे पास net force F equal to कितना आ गया, एफ इक्वल टू जो एफ ई होता है वो कितना होता है, क्यू ई के बराबर होता है नहीं होता है, एफ ई इक्वल टू क्या होता है मेरे पास, क्यू ई होता है नहीं होता है, क्यू ई, और प्लस कितना आ जाएगा एफ एम, अभी पढ़ा हमने, Q into V cross B होता है, Q into V cross B, ऐसा कुछ आया। तो यहां से मेरे पास कितना हो जाएगा, this F is equal to दोनों से क्यू बाहर आ जाएगा और अंदर कितना बच गया मेरे पास, E plus and this one is V cross B निकल के आ गया। ओके, समझ में आई बात इतनी। This is net force, ये क्या निकला, net force on moving charge निकल के आ गया, and this part is due to electrostatic force and this part is due to magnetostatic force, and this is only because of magnetic field, this is force because of only magnetic field, and this is this thing is only because force only because of electrostatic field on charge Q। इतनी बात क्लियर हुई आपको ना। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज है, एक इंपॉर्टेंट चीज तो यही है कि जो एफ एम होगा और जो एफ बी होगा, और हाँ जो एफ एम होगा वो एफ बी और सॉरी जो एफ एम होगा वो बी और वी के परपेंडिकुलर होगा। इतनी बात समझ में आई आपको। और एक चीज और, यहां पर जो मेरे पास v है कैसी क्वांटिटी होती है, velocity. Velocity is a vector quantity. ध्यान सुनो बात को, जो वेलोसिटी है वो कौन, कौन सी कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर, ऐसे नोट करके लिखना, एक नई चीज भी होगी आपके लिए और इंपॉर्टेंट भी होगी, एंड that is जो मेरे पास v है वो क्या है मेरी, जो v vector है वो क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, और जो फोर्स है वो भी कैसी क्वांटिटी है, जो एफ एम है वो भी क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, और जो बी है वो भी कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। क्या ये आंसर सही है? ये आंसर सही नहीं है, ठीक है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में होते तब ये आंसर सही है, लेकिन आप B.Sc में हैं तो ये आंसर सही नहीं है। तो दिस इज स्यूडो वेक्टर। ये क्या होता है मेरे पास, स्यूडो वेक्टर होता है। कैसा वेक्टर होता है, स्यूडो वेक्टर, वेक्टर जैसा दिखता है, आभासी वेक्टर, ठीक है। कैसा वेक्टर होता है ये, आभासी वेक्टर होता है। अब आप मेरे से क्वेश्चन पूछोगे कि सर स्यूडो वेक्टर क्या होता है, तो लिख लो डेफिनेशन, ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगा इसमें, डेफिनेशन लिख लो। तो pseudo vector, pseudo vector are, are invariant, invariant under, under total reflection, total rotation, total rotation and parity transformation, parity transformation and change sign, change sign under reflection, under reflection, ठीक है, इसे याद कर लो। ओके, तो ये क्या होगा मेरे पास, स्यूडो वेक्टर की डेफिनेशन होगी। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, इंपॉर्टेंट चीज यहां से वो निकल के आती है, वो है हमारे पास क्या कि if this is our vector and this is our pseudo vector, और दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट क्या निकल के आता है, वेक्टर। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज लिखो इस तरीके से, एक और नोट लिखो या फिर इंपॉर्टेंट चीज लिखो कि pseudo vector, vector, vector cross pseudo vector, pseudo vector is equal to vector. ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कभी-कभी आपसे पूछा सकता है नेट में, सॉरी नेट में तो नहीं, जैम में या फिर GATE में, कि अगर मेरे पास एक वेक्टर है और दूसरा स्यूडो वेक्टर है, दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट क्या आएगा, तो आंसर होगा क्या, वेक्टर। और इसलिए पूछा सकता है क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है वो एक बहुत फेमस फोर्स से रिलेटेड है and that force is magnetic force. Clear हुई इतनी बात? ओके, नाउ यहां पर एक दो लाइन और लिखो फोर्स के बारे में, दैट इज कि magnetic force, work done by magnetic force is zero. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ऐसे हैशटैग बना के लिखो, that is work done, work done by magnetic force, magnetic force is zero. कितना फोर्स होता है, मतलब जीरो होता है। मैग्नेटिक फोर्स कोई भी वर्क नहीं करता है, ठीक है, एक अजीब सा फोर्स है जो कोई भी वर्क नहीं करता है। नाउ प्रूफ देखो, तो सिंस we know जो मैग्नेटिक फोर्स होता है हमारे पास F M is equal to कितना होता है, Q into V cross B होता है। नाउ अज्यूम कर लो ये फोर्स काम कर रहा है और किस में काम कर रहा है, क्या लगेगा हमको कि वो चार्ज को मूव कराने में काम कर रहा है, ठीक है। ओके, तो ऐसा बोलो कि let, let, it move, let F M move Q charge, Q charge by dl in time dt, in time dt। dt time में Q charge को कितना डिस्प्लेस कर रहा है, वो dl डिस्प्लेस कर रहा है। कितना डिस्प्लेस कर रहा है, dl डिस्प्लेस कर रहा है। तब यहां से मेरे पास जो dl निकल के आ जाएगा वो कितना निकल के आ जाएगा, V मल्टीप्लाई बाई dt निकल के आ जाएगा। किस वेलोसिटी से, अगर चार्ज विद वेलोसिटी, तो यहां पर लिख के चलो विद वेलोसिटी With velocity v, v velocity से इस क्यू चार्ज को dl डिस्प्लेस कर दिया, कितने टाइम में, dt टाइम में, किस फोर्स ने, इस fm फोर्स ने। तो dl इक्वल टू कितना हो जाएगा, v इंटू dt हो जाएगा, ठीक है। तो वर्क डन कितना आ जाएगा, dw is equal to, this will be equal to fm dot dl आ जाएगा, and this is equal to, this is Q into fm की वैल्यू कितनी है, देखो ये रखा है मेरे पास कितना, v क्रॉस b, और dl की वैल्यू कितनी है मेरे पास, ये रखा हुआ है, क्या है मेरे पास, देखो this is v into dt, ऐसा कुछ है। अब देखो जो b, अब ये, ये, ये मेरे पास क्या निकल गया, देखो यहाँ पे q ऐसे रहने दो इसको, और this one is v dot v cross b and dt, and this thing is, इसको पता है आपको ये क्या होता है, थोड़ा बहुत अगर वेक्टर एनालिसिस आपको पता है, जैसे बॉक्स ऑफ एबीसी, और जब बॉक्स ऑफ एबीसी में दो वेक्टर सेम होते हैं तो आंसर कितना आता है, जीरो आता है। तो दिस थिंग इज जीरो, तो वर्क डन कितना, वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो in this way the work done is zero, तो वर्क डन कितना आ गया हमारा, जीरो आ गया। ओके, क्लियर है इतनी बात। ओके, इसको आप सिंपली ऐसे भी समझ सकते हो कि यहाँ पर चार्ज कहाँ की ओर जा रहा है, ऊपर की ओर, और मेरा फोर्स कहाँ की ओर, इधर की ओर, यानी जो डायरेक्शन वेलोसिटी और फोर्स डायरेक्शन क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। तो अगर वेलोसिटी और फोर्स के बीच का एंगल कितना है, 90 है, तो ऑटोमेटिकली वर्क डन कितना हो गया, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है और जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, दोनों की वजह एंगल ही अगर 90 है तो ऑटोमेटिकली वर्क कितना हो गया, जीरो हो गया। बिकॉज वर्क इक्वल टू क्या होता है मेरे पास, work equal to F dot D S होता है, तो work sorry D W equal to ये होता है, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, F D S cos theta. अगर थीटा इक्वल टू कितना हो गया, 90 degree, if theta equal to 90 degree then cos 90 zero, तो ऑटोमेटिकली अब वर्क डन इक्वल टू जीरो। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि जो मैग्नेटिक फोर्स है उसके द्वारा किया गया वर्क डन कितना होता है, हमेशा जीरो होता है, ठीक है। इसका मतलब ये भी कह सकते हैं हम कि ये कभी भी वेलोसिटी को घटा, घटाता या बढ़ाता नहीं है, समझ रहे हो बात को आप, ठीक है। ये कभी भी वेलोसिटी को घटाता या फिर बढ़ाता नहीं है, क्लियर। ओके, नाउ अब इसके बारे में बहुत सारी विचित्र बातें हमने सीखनी है कि जब कोई चार्ज पार्टिकल को हम किसी मैग्नेटिक फील्ड में थ्रो करते हैं तब उस चार्ज पार्टिकल का पाथ कैसा होगा। तो यहाँ पर दो टाइप के मोशन आते हैं, एक आता है हमारे पास क्या, साइक्लोट्रॉन मोशन, और एक आता है हमारे पास साइक्लॉइड मोशन, और दोनों हम क्या करेंगे आने वाले लेक्चर में डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। आई होप आज का जो लेक्चर है हमारा मैग्नेटोस्टेट में या फिर उसके इंट्रोडक्शन के बारे में आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अगर आपको समझ में आया है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब भी करो, ठीक है। ये जो कंटेंट मैंने यहाँ पर बताया है बहुत मेहनत के बाद ये सब कुछ यहाँ पर मैंने बोला हुआ है, ठीक है। आपको लग ही रहा होगा, अगर आपको इतना यहाँ तक आप पहुँचे हो और आपको अभी तक नहीं लगा है कि मैंने कुछ यहाँ पर काम किया है शेयर करने लायक, तो फिर यार <laughs> मैंने समझ, मेरे को समझ नहीं आ रहा कि मतलब आपको क्या चाहिए, समझ रहे हो आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक। तो कर दो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। क्या जा रहा है आपका, कुछ भी नहीं जा रहा है इसमें, ठीक है। एक, एक सेकंड लगता है सब्सक्राइब करने में या फिर लाइक करने में या फिर शेयर करने में, ठीक है। शेयर करने में पाँच सेकंड लग जाएंगे अधिक से अधिक, ठीक। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।